जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफी अच्छे से चल रही होगी। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी की लगातार डिमांड आ रही थी कि सर कुछ ऐसा ट्रिक बताइए, कैसी निंजा टेक्निक बता दीजिए जिससे हम जो तुक्का लगाना चाहते हैं, जिन प्रश्नों पे भी तुक्का लगा रहे हैं उसकी हंड्रेड परसेंट सही होने की गारंटी हो जाए सर, है ना। तो ऐसी वीडियो आप सभी की यहाँ पर लेकर के आ चुका हूँ जिसमें आपको एक ऐसी निंजा टेक्निक देने वाला हूँ जिसमें हंड्रेड परसेंट गारंटी होगी कि जो आप तुक्का मारेंगे वो आपका सही ही होगा। ऐसी आपको टेक्निक आज के इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगी। तो हम यहाँ पर दो कैटेगरी में स्टूडेंट्स को डिवाइड करके दोनों के लिए मेथड जो है बताएंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कैटेगरी वन में वो स्टूडेंट रहेंगे हमारे जो स्टूडेंट प्रॉपर रेगुलर स्टूडेंट हैं, तैयारी कर रहे हैं काफी टाइम से और जो तुक्का वाला चीज है वो ऑप्शनल रखना चाहते हैं, तुक्के को ऑप्शनल रखना चाहते हैं कि जरूरत पड़ी तो यूज कर लेंगे, प्रयोग कर लेंगे। और कैटेगरी सेकंड में हमारे वे स्टूडेंट रहेंगे जिन्होंने किसी भी वजह से बीमार पड़ गए या फॉर्म लेट से डाला है, तैयारी नहीं हो पाई अच्छी और अच्छा जो है प्रिपरेशन ना होने के कंडीशन में तुक्के की तरफ बढ़ना पड़ रहा है, तो ऐसे स्टूडेंट्स को हम कैटेगरी सेकंड में रखेंगे और दोनों के लिए ही अलग अलग तरीके से बताएंगे कि तुक्का कैसे लगाना है बच्चों, है ना। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी पॉलिटेक्निक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्लासेस, वीडियोस इस चैनल पर कंटिन्यूअसली अपडेट होते रहते हैं। तो वो वीडियो सबसे पहले पहुंचे आपके लिए, इसके लिए चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। और कहते हैं ना वो कि आधा ज्ञान विष समान, तो ये वीडियो जो है वो आप आधा ना देखें, है ना, देखते हैं तो पूरा देखें, अदरवाइज आप स्टार्टिंग में ही स्किप करके चले जाएं, क्योंकि आधा ज्ञान लेकर फायदा ही क्या है बच्चों, है ना। पूरा ज्ञान लेंगे तब इसका कोई मतलब होगा आपके लिए, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा, कैटेगरी वन स्टूडेंट्स जो होंगे बच्चों, जिनकी तैयारी अच्छी चल रही है, रेगुलर स्टडी कर रहे हैं, मान लो कि वो नब्बे क्वेश्चन तक पहुंच गए और दस क्वेश्चन बच गए, या पंचानवे क्वेश्चन या अस्सी क्वेश्चन भी पहुंच गए, बीस क्वेश्चन बच गए, है ना, उनको डिफिकल्टी हो रही है क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, हार्ड हो रहे हैं उनके लिए, है ना। तो ऐसे बच्चों की बात करें अगर, तो अब चूंकि एग्जाम में निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, है ना, आपके जो क्वेश्चंस गलत होंगे उसके कोई भी नकारात्मक अंक नहीं कटेंगे, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी उसकी, कोई आपके सही उत्तर के अंक नहीं काटे जाएंगे, है ना। जीरो अंक उसके मिलेंगे, जो गलत आप जिसका भी उत्तर गलत दोगे जिन प्रश्नों का, उनके जीरो अंक मिलेंगे और सही उत्तर करने पे चार अंक एक प्रश्न का मिलेगा। सौ प्रश्न का पेपर है, पच्चीस फिजिक्स के, पच्चीस केमिस्ट्री के और पचास मैथ्स के क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। कुल सौ प्रश्नों का पेपर होगा। तो निश्चित तौर पे आप जो है यहाँ पर आ, और थोड़ा सा अपने स्कोर को बूस्ट करने के लिए तुक्के की तरफ बढ़ सकते हैं। अब हम लोग इसमें कैटेगरी वन स्टूडेंट्स की बात करेंगे, वे स्टूडेंट जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं और रेगुलरली जो है प्रिपरेशन की तरफ जो है बढ़ रहे हैं, प्रिपेयर किए हुए हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। ऐसे बच्चों को तुक्के के तौर पे एलिमिनेशन मेथड यूज करना चाहिए, है ना। इनका जो तुक्का लगाने का तरीका है वो प्रॉपर उसका एक मेथड है जिसे हम एलिमिनेशन मेथड कहते हैं। जनरली हमें जब प्रश्न मिलता है तो प्रश्न में हम क्या ढूंढते हैं कि सही उत्तर कौन सा होगा। चार ऑप्शन है आपके पास, चार में से आप वो उत्तर ढूंढते हैं जो उत्तर सही होगा, ठीक है। जैसे ये प्रश्न आप देख पा रहे हैं, प्रश्न लिखा हुआ है कि दो ऐसी संख्याएं बताइए जिनको जोड़ने पे संतावन यानी सत्तावन आए और गुणा करने पे छह सौ अस्सी आए। तो आप ऐसा ढूंढना स्टार्ट करेंगे कि कौन सी वो संख्या है भाई साहब जिनको दो को अगर हम जोड़ते हैं तो संतावन आ जाएगा और गुणा करने पे छह सौ अस्सी आ जाएगा, है ना। लेकिन हम ये भी कर सकते हैं कि यहाँ पर हम उन तीन ऑप्शन को भी ढूंढ सकते हैं जो गलत है और आपका एक ऑप्शन अपने आप यहाँ पर अलग हो जाएगा जो सही है, ठीक है। इसमें फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस ज्यादा बनते हैं, मतलब दो ऑप्शन आपके बच जाते हैं, दो ऑप्शन सीधे सीधे कैंसिल हो जाते हैं और अब आपका फिफ्टी फिफ्टी का गेम हो जाता है कि कोई दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन ही सही होगा। आइए मैं दिखाता हूं कैसे। जैसे यहाँ पर क्या है आपका ए और बी दो नंबर्स हैं जिनका मल्टीप्लाई करने पे क्या आ रहा है, छह सौ अस्सी आ रहा है, है ना। अब यहाँ ये दो संख्याएं अगर हम बात करें पॉजिटिव और निगेटिव साइन के आधार पे, तो ये दो संख्याएं या तो पॉजिटिव संख्याएं होंगी या तो दोनों निगेटिव संख्याएं होंगी, तभी इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। मल्टीप्लाई क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। ये ध्यान से समझना कि या तो दोनों प्लस में नंबर हो या तो दोनों माइनस में नंबर हो, तभी इसका पॉजिटिव में मल्टीप्लीकेशन आएगा। अब आते हैं ऑप्शन पे। ऑप्शन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दो ऐसे ऑप्शन दिख रहे हैं जिनमें से आपको यहाँ पर माइनस का साइन दिख रहा है। जैसे माइनस का सत्रह चालीस में गुणा होगा, माइनस में मल्टीप्लीकेशन मतलब इसका रिजल्ट आएगा, तो ये कभी नहीं हो सकता है ना, ये आपका कभी राइट आंसर नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि ये निगेटिव में मल्टीप्लीकेशन देगा, रिजल्ट देगा, है ना। इसी तरीके से ऑप्शन नंबर डी आप देखोगे तो इसमें भी आप माइनस के सत्ताईस का गुणा करोगे तीस में, ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको क्या दिखेगा, यहाँ पे भी आपको निगेटिव में आंसर दिखेगा जो कि नहीं हो सकता। तो बन गया फिफ्टी फिफ्टी का गेम, यानी कि या तो ए ऑप्शन सही होगा या तो सी ऑप्शन सही होगा। और ये दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस दोनों में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये आपका। अब ध्यान से समझिएगा बच्चों कि आपका, अब देखिए आपको जो पहली कंडीशन है वो तो दोनों ही वेरीफाई कर रहे होंगे, है ना। अब यहाँ पे देखो पूरा मल्टीप्लीकेशन करने की भी जरूरत नहीं है, है ना। लास्ट में देखो जैसे कि आपका ये जीरो दिया हुआ है, ठीक है, तो जीरो को हटा दो, है ना। जीरो के हटा हटाने के बाद यहाँ ऑप्शन में से भी ये जीरो हटा दो, है ना।
अब ये जो दो अंक मिल रहे हैं इनका मल्टीप्लिकेशन करके देख लो, यूनिट डिजिट आठ जहां भी मिल जाएगा जिसके मल्टीप्लिकेशन में वही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। जैसे चार का मल्टीप्लाई सात में करोगे, सात चौका अट्ठाईस तो आ रहा है, है ना, लेकिन अगर सात में तीन का मल्टीप्लाई करो तो इक्कीस का एक आ रहा है, तो ये नहीं हो सकता, ठीक है। यानी कि तीन ऑप्शन तो आपके कट गए और ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया। तो आपने देखा मैंने जोड़ा नहीं, इस अंक को जोड़कर चेक नहीं किया, मैंने गुणा कंप्लीट पूरा गुणा नहीं किया, लेकिन आप प्रॉपर मेथड से भी करके देखेंगे तो तीन ऑप्शन आपके गलत हो गए और एक ऑप्शन आपका सही हो गया। इसे कहते हैं एलिमिनेशन मेथड। तो ऐसे बच्चे जो रेगुलर प्रिपेयर कर रहे हैं वो तुक्के के तौर पे सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेशन मेथड के, के साथ जाएंगे, है ना। अब बात करते हैं उन बच्चों की जो कि कैटेगरी सेकंड में है, जिन्होंने प्रिपेयर नहीं किया, किसी भी वजह से बीमार पड़ गए, कोई शादी का फंक्शन पड़ गया, कोई भी एनीवन, कोई भी रीजन हो सकता है जिसकी वजह से पढ़ाई, कोई जेन्युइन रीजन जिसकी वजह से पढ़ाई नहीं कर पाए, लेकिन चाहते हैं कि सरकारी पॉलिटेक्निक के रेस में रहें, स्टार्टिंग से ही ना भाई पवेलियन से बाहर हो जाए, है ना। तो रेस में, सरकारी पॉलिटेक्निक के रेस में रहना चाहते हैं तो इसलिए इसके लिए कुछ स्कोर आपको करना पड़ेगा, है ना। तो ये देखिएगा आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। इनके लिए आपका पहला तो ये देखिए एलिमिनेशन मेथड तो है ही आपका, ठीक है। अब एलिमिनेशन मेथड को यूज करके करना कैसे है, बीस पच्चीस तो एटलीस्ट ऐसे आसान क्वेश्चन होंगे ही जो हर बच्चा कर सकता है। बेसिक अगर टेंथ पढ़ के आ रहा है तो वो कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। अब आपके परीक्षा में कुल कितने प्रश्न हैं? कुल आपके सौ प्रश्न हैं, कुल हंड्रेड क्वेश्चन है आपके पास, ठीक है। कुल अगर आपके पास हंड्रेड क्वेश्चंस हैं तो हंड्रेड क्वेश्चंस में देखेंगे आप कुछ प्रश्नों के ऑप्शन नंबर ए, मान लो पच्चीस क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर ए सही है, बीस क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर बी सही है, तीस क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर सी सही है, है ना, और पच्चीस क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर डी सही है, है ना। तो इस तरीके से करके आप देखेंगे कि आपका कोई एक ही ऑप्शन हंड्रेड में हंड्रेड सही तो होगा नहीं, कुछ के ऑप, आपके ऑप्शन नंबर ए सही होंगे, कुछ प्रश्नों के ऑप्शन नंबर बी सही होंगे, कुछ प्रश्नों के ऑप्शन नंबर सी, कुछ प्रश्नों के ऑप्शन नंबर डी सही होंगे। अब आपको एवरेज मेथड में करना क्या है, आपको एलिमिनेशन मेथड लगाओ या प्रॉपर सॉल्व करके आप कुछ प्रश्नों को हल करो, मिनिमम दस प्रश्नों को हल करो लगातार, है ना। और उन दस प्रश्नों में आप चेक करो कि कौन सा ऑप्शन सबसे ज्यादा सही हो रहा है, ठीक है। तो अब यहां पर अगर आप देखोगे तो आपको हर, मान लो एक से दस तक के हमने यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व किए, है ना। पहले का ए सही है, दूसरे का बी, तीसरे का सी, चौथे का बी, पांचवे का सी, है ना, ऐसे करके आपका सही है। अब यहाँ देखो सबसे ज्यादा ऑप्शन कौन सा सही है, जैसे कि आ, अगर आप देखोगे तो बी सबसे ज्यादा यहाँ पे दिख रहा है, एक दो तीन चार पांच क्वेश्चन, पांच क्वेश्चंस में बी आपके सही हो गए, है ना। एवरेज अगर आप निकालोगे तो यहाँ दस क्वेश्चन का पांच क्वेश्चन में आपको ऑप्शन नंबर बी जो है आपको करेक्ट दिख रहा है, ठीक है।
अब ऑप्शन नंबर अगर बी आपको दिख रहा है सही, तो अब देखो अगर आप ऐसे तुक्का लगाते हो कि किसी का भी ए मार रहे हो, किसी का भी बी मार रहे मार रहे हो, किसी का भी सी मार रहे हो, है ना, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, ये वाला जो है गिनती गिन के और टिक करते चले जा रहे हो, तो इसमें मैक्सिमम प्रश्न गलत होने की ही गारंटी है, है ना। और मैक्सिमम क्वेश्चन गलत तो भाई आपके उतने भी मार्क्स नहीं आ पाएंगे कि आप सरकारी पॉलिटेक्निक के रेस में जो है बने रहो, ठीक है। लेकिन अगर आप एवरेज मेथड लगाते हो, जैसे यहाँ पे मान लो कि पांच क्वेश्चन के दस क्वेश्चन में से मैक्सिमम पांच क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आए, तो अब आपका करो लाइन से जितने भी अब आपके सवाल बचे हैं दस के अलावा नब्बे अस्सी जो भी पचास चालीस, ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, उनको लाइन से लेकर के बी नंबर का यानी एक ही ऑप्शन लेकर के मार्क कर दो, पूरा जो है बी ऑप्शन टिक कर दो, है ना। अब इसमें क्या होगा ऑन और एवरेज, जैसे अगर बीस क्वेश्चन सही हो रहे हैं, सपोज that एक मिनिमम मैं बात कर रहा हूं, तो अगर बीस क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो बीस गुणा चार कर लोगे, और ये गारंटी है कि अगर बीस क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो चार दूना आठ, अस्सी मार्क्स आप मिनिमम पा गए, यानी कि आप सरकारी पॉलिटेक्निक की रेस में हैं, है ना। बैक टू पवेलियन आप स्टार्टिंग में ही नहीं होगा। और मैक्सिमम मान लो आपको दिखा कि ऑप्शन नंबर सी आपको एवरेज के तौर पे मिला, और यहां मान लो कि तीस क्वेश्चन सही हो रहे हैं ऑन और एवरेज, तो अब तीस का गुणा कर लो चार में, चार तेईम बारह, एक सौ बीस मार्क्स आपके यहां बन जाएंगे, है ना। लेकिन अब ध्यान देना कि किसको कौन सा तुक्का वाला ट्रिक यूज करना है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए है जिन जिनकी बिल्कुल ही पढ़ाई नहीं हुई है, और ऐसे वो तुक्का मार के रैंडमली कोई भी ऑप्शन अगर क्लिक करके आते हैं तो वो पांच नंबर, दस नंबर, पंद्रह नंबर, बीस नंबर पाकर कहानी खत्म हो जाती, वो कहीं से भी रेस में नहीं रहने वाले थे, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, अगर अस्सी नंबर, एक सौ बीस नंबर इस तरीके के मार्क्स अगर आप ये तरीका अपनाते हो, अगर आता है आपका, तो सरकारी पॉलिटेक्निक की रेस में रहोगे। एटलीस्ट कोई आपको ब्रांच सी एस I T है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स, कोई ब्रांच आपके अस्सी सौ एक सौ बीस नंबर पे मिलने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। आप जो है पहले ही बैक टू पवेलियन नहीं हो पाओ हो जाओगे, ठीक है। आप रेस में रहोगे और रेस में रहने के लिए ये चीज जो है आपको जरूरी है। तो आप जैसे सोचो कि पांच नंबर पाना ज्यादा अच्छा रहेगा कि अस्सी या एक सौ बीस नंबर पाना ज्यादा अच्छा रहेगा, निश्चित तौर पे अस्सी या एक सौ बीस नंबर पाना ज्यादा सही है, रहेगा ना। तो आप इस चीज पे ध्यान दो, है ना। अब देखिए मैं क्यों कह रहा हूं अन्य बच्चों को जो कैटेगरी वन वाले हैं वो सिर्फ एलिमिनेशन मेथड ही अपनाएं, क्योंकि देखिए एक्यूरेसी एक फैक्टर है जो रैंक पे इफेक्ट डालता है। जितने ज्यादा आप प्रश्न गलती करोगे उतने ज्यादा बच्चों से पीछे भेजा जाएगा। एक्यूरेसी का पूरा प्रभाव रहता है इस चीज पे।
है ना, क्योंकि रैंक इस बात पे डिपेंड करती है। आप सोनू सर क्लासेस ऐप के ऊपर चले जाओ, वहां पर कोई एक टेस्ट पकड़ो, उस टेस्ट को एक बार दो, पहली बार दो, और उसमें सारे प्रश्न तुक्का लगा के मारो, ठीक है, और तब रैंक चेक करना आपका। डेफिनेटली अगर मान लो कुल सौ बच्चों ने पार्टिसिपेट किया और जब आप तुक्का लगा रहे हैं सौ सभी प्रश्नों का, और वहां पर अगर आप रैंक देखोगे तो आपको अस्सी, नब्बे या सौवां स्थान दिखाई देगा, है ना, रैंक जो है आपका बढ़ जाएगा बहुत ज्यादा। और जब आप यहाँ पर क्वेश्चंस को सॉल्व करके प्रॉपर, अगर पचास प्रश्न ही आ रहे हैं और पचास प्रश्न आप करके आ रहे हो, तो पचास प्रश्न में आपको रैंक दिखेगा कि पहले एक से दस बच्चों में आपका नाम आ गया। और इसका प्रभाव किस किस वजह से हो रहा है? आपकी एक्यूरेसी, आपने अच्छा किया, आपने जो प्रश्न अटेम्प्ट किए उसमें सही होने वाले प्रश्नों की संख्या ज्यादा है, है ना, इसलिए आपकी रैंक अच्छी आई है ना। और यहाँ पर पांच दस प्रश्नों में अगर आप रिस्क ले रहे हो, है ना, तो आपका एक्यूरेसी तो मान लो अगर आपने अस्सी क्वेश्चन ऑलरेडी सही कर रखा है तो एक्यूरेसी तो पहले ही अस्सी परसेंट चल रहा है ना भाई आपका, है ना, एक्यूरेसी ऑलरेडी आपका अस्सी परसेंट चल रहा है, है ना। इसमें रैंक पे बहुत ज्यादा प्रभाव डालने वाला एक्यूरेसी फैक्टर आपके पे काम नहीं करेगा अभी फिलहाल, ठीक है। और बीस प्रश्नों में अगर बाकी के आप यहाँ पर तुक्का लगा भी रहे हो बच्चों, तो बीस में से मान लो ऑन और एवरेज अगर आपने दस क्वेश्चन सही कर दिए तो ये अस्सी प्लस दस नब्बे क्वेश्चन आपके सही हो गए। और इसमें क्या हुआ, आपका एक्यूरेसी इंक्रीज कर गया, इसमें परसेंटेज एक्यूरेसी आपकी इंक्रीज हो गई, नब्बे परसेंट हो गई आपकी। तो आपके यहाँ पर आपने ऑलरेडी अस्सी क्वेश्चन करके अपना रैंक और अपनी एक्यूरेसी को मेंटेन कर लिया, इसलिए एलिमिनेशन मेथड लगाकर बाकी के बीस प्रश्नों पे आप तुक्का मारिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, है ना। आपके यहाँ पे रैंक जो है इंप्रूव हो जाएंगे। प्रॉब्लम उन बच्चों के लिए जो बच्चे बहुत कम चालीस पचास क्वेश्चन सही कर रहे हैं, ठीक है, पढ़ रहे हैं, रेगुलर स्टूडेंट हैं, और इसके बाद बाकी के पचास में तुक्का लगा रहे हैं, उनका रिजल्ट खराब हो जाएगा। ऐसे बच्चों को तुक्के की तरफ एलिमिनेशन मेथड तक जहां तक सही हो रहे हैं प्रश्न वहीं तक करना चाहिए, बाकी को स्किप करके चले जाओ। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की आवश्यकता नहीं है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस कौन अटेम्प्ट करेंगे? जो बिल्कुल ही पढ़ाई नहीं किए हैं वो सौ परसेंट क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें एवरेज मेथड को यूज करके। बाकी जिन्हों जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, तीन महीने, चार महीने, छह महीने, साल भर से तैयारी कर रहे हैं, वो एलिमिनेशन मेथड यूज करें और जहां तक लगता है कि सही हो रहे हैं प्रश्न वहां तक करें। और बाकी जो अस्सी नब्बे क्वेश्चंस तक पहुंच गए, दस बीस क्वेश्चंस पे अटक गए हैं, वो पूरे सौ तक जाएं एलिमिनेशन मेथड का यूज करके। इसमें आपके ज्यादा से ज्यादा करेक्ट होने की गारंटी है क्वेश्चंस की।
तो ये आपके बच्चों तुक्का लगाने की सबसे बेहतरीन टेक्निक है, निंजा टेक्निक है, जिनको अगर आप अपनाते हो तो उन बच्चों के लिए भी बेनिफिशियल है जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, और उन बच्चों के लिए भी बेनिफिशियल है जो बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाए किसी भी वजह से। और बाकी तो लक पे डिपेंड करता है, भगवान का नाम लो और जो है लग जाओ अपने काम पे। आपका लक अच्छा रहा तो निश्चित तौर पे हो सकता है चालीस पचास क्वेश्चन सही हो जो बिल्कुल ही पढ़ाई नहीं कर रहे हैं उनके लिए, और अच्छा स्कोर कर जाए, है ना, अच्छा रैंक निकल जाए। तो ऐसे में आप जो है सरकारी पॉलिटेक्निक की रेस में बने रहोगे बच्चों। उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा, और बिल्कुल ही मैं आपको कोई भी ऐसा गाइड नहीं करना चाहता हूं लास्ट मोमेंट पे जिससे आपकी पूरी प्रिपरेशन जो है उस डिस्टर्ब हो, है ना। तो इसीलिए आपको मैंने कैटेगरी वाइज डिवाइड करके सारी चीजें एक्सप्लेन करी हैं बच्चों, ठीक है। बाकी गेस पेपर आप सभी को डेली सॉल्व कराए जा रहे हैं, ऑलरेडी दो सेट के गेस पेपर सॉल्व कराए जा चुके हैं। लक्ष्य बैच दो हज़ार चौबीस की क्लासेस देखते रहिए और गेस पेपर को सॉल्व करके जाइए अपने एग्जाम में। मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट वहीं से आने वाले हैं, है ना। एवरेज वाला काम आपका गेस पेपर से हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट आपका काम यहाँ पर जो है बनने लगेगा, ठीक है, धीरे धीरे करके। तो उम्मीद करता हूं बच्चों आज का ये जो क्ला आज का जो ये वीडियो है ये आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने सभी साथियों के साथ शेयर करिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।